सो गाइज, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप gpay यूज़ करते हैं और gpay में आपको bank balance check करने में प्रॉब्लम आ रही है। कुछ लोगों को यहाँ पर दिखाता है आपका account balance could not get account balance, could not get bank balance. अगर आपको कुछ इस तरह से बैलेंस चेक करने में प्रॉब्लम आ रही है आपके gpay के अंदर, तो आपको क्या करना है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहले तो आप gpay को ओपन कर लीजिए। यहाँ पर सबसे पहले एक काम करना, आपको प्ले स्टोर में जाकर इसको अपडेट कर लेना है। कई बार होता है क्या है, अपडेट नहीं करते हैं तो मे बी टेक्निकल इशू होने की वजह से आपको प्रॉब्लम फेस करनी पड़ सकती है। तो मेक श्योर आप gpay की एप्लीकेशन से अप टू डेट रहें, क्योंकि कई बार टेक्निकली इशू हो सकता है, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। सेकंड, आपको काम क्या करना है गाइस, अपने मोबाइल को एक बार ऑफ ऑन कर लेना है, ठीक है, या फिर रिस्टार्ट कर सकते हैं। ये काम आप कर लीजिए। देन उसके बाद आपको फाइनल काम क्या करना है वो जान लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने अपना gpay ओपन कर लिया है। उसके बाद आपको प्रोफाइल देखने को मिलेगी, इस पर क्लिक करिए। जैसे आप प्रोफाइल पर क्लिक कर लेंगे, आपके सामने ये ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको दिखा रहा है बैंक अकाउंट टू बैंक, यहाँ पर मैंने ऐड कर रखे हैं। यहाँ पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। क्लिक करने के बाद आप जिस भी बैंक में आपको प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है, जिस भी बैंक का बैलेंस चेक करने में आपको प्रॉब्लम आ रही है, सपोज कर लीजिए मेरा सबसे ऊपर है इंडसइंड, इसका bank balance check करने में प्रॉब्लम आ रही है, इसको ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से आपके सामने दिखाएगा। अब यहाँ पर ऊपर थ्री डॉट देखने को मिल रहे हैं राइट साइड में, इन थ्री डॉट पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको रिमूव अकाउंट देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आपको रिमूव कर देना है इस अकाउंट को, ठीक है गाइस। यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ से कंटिन्यू कर देना है, ठीक है। आपको ये अकाउंट रिमूव आपने कर लेना है। करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से बैकग्राउंड से इसको हटा देना है। हटाने के बाद फिर से अपने gpay को आप जैसे ही ओपन करेंगे, जैसे आप अपने ओपन कर लिया है, प्रोफाइल पर फिर से जाना है। प्रोफाइल पर जाने के बाद यहाँ पर आपको बैंक अकाउंट देखने को मिलेगा, इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको ऐड बैंक अकाउंट दिखाएगा, इस पर क्लिक करिए और यहाँ से जाने के बाद फिर से अपने अकाउंट को ऐड कर लीजिए, ठीक है गाइस। और जैसे आप जो है अनलिंक करके फिर से लिंक कर लेंगे अपने बैंक अकाउंट को, आप देखेंगे फिर आप जो है ईजिली अपना बैंक अकाउंट जो है, bank balance जो है वो चेक कर पाएंगे, कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। यही कुछ काम आपको करना होगा गाइस। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं कोई और सोल्यूशन लेकर आऊँगा। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, take care, love you all.